आयुर्वेद के अनुसार दोस्तों, किसी भी तरह के रोग होने के लिए ये तीन कारण होते हैं। सबसे पहला कारण जो होता है वो वात होता है दोस्तों, शरीर में गैस का बनना। दूसरा कारण होता है दोस्तों पित्त, शरीर में गर्मी का बढ़ना। तीसरा कारण होता है कफ, शरीर में बलगम का बनना। अगर किसी को इनमें से कोई भी समस्या है तो इसमें मैं आपको इसके बचने के भी लक्षण बताऊंगी, आपको क्या-क्या सावधानियां रखनी है, किस तरीके से आप इन समस्याओं को जड़ से ठीक कर सकते हैं, वो सारी चीज़ें आपको मैं आगे एक एक करके बताने वाली हूँ। तो आप वीडियो में बनी रहना, क्योंकि आपको बीमारियों से बचने के लिए ये जानना बहुत ज़रूरी है। जब भी आपके शरीर में इनका संतुलन बिगड़ जाता है तो आप किस कदर जो है बीमारी के शिकार हो जाते हैं, किस तरीके से आप बच सकते हैं, क्या-क्या इसके कारण हो सकते हैं, क्या-क्या लक्षण दिखाई देते हैं, सारी चीज़ हम बताएंगे। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं दोस्तों वात के बारे में। पहले इसके कारण जान लेते हैं, ये किन-किन कारणों से आपके शरीर में हो जाता है दोस्तों, बढ़ जाता है। सबसे पहले गलत भोजन, जैसे आप बेसन, मैदा, आटा जो खाते हैं ना आप रोटियां बनाकर, कई बार मैदा जैसा आटा होता है वो नुकसान करता है। आपको चोकर वाला जो आटा होता है ना, थोड़ा सा मोटा, वो खाना चाहिए। बारीक आटा होता है वो नुकसान करता है। दालों का भी ज़्यादा सेवन अगर आप करते हैं तो भी आपके शरीर में जो है वात बढ़ जाता है दोस्तों, वात दोष उत्पन्न हो जाता है। आलसी जीवन, जैसे आप मेहनत वाला काम नहीं करते हैं, बैठे बैठे या दिन भर पड़े पड़े रहते हैं बेड के ऊपर, आलस्य बहुत ज़्यादा आता है आपको। इस तरह की कंडीशन में भी आप वात के शिकार हो जाते हैं दोस्तों। सूर्य स्नान या व्यायाम की कमी, जैसे सूर्य स्नान तो आजकल करते ही नहीं है। बात रही व्यायाम की, तो आप जो है ना बिल्कुल व्यायाम करते ही नहीं है, ना घर में करते हैं, ना वॉक के लिए जाते हैं, ना और कुछ। तो आपको ज़रूरी है जीवन में थोड़ा बहुत व्यायाम ज़रूरी, चाहे आप सुबह सुबह एक घंटा आध घंटा टाइम निकाल कर मॉर्निंग वॉक ही क्यों करें, बहुत बढ़िया होती है मॉर्निंग वॉक, लेकिन आपको करना ज़रूरी होता है, नहीं तो आपके शरीर में वात दोष उत्पन्न हो जाता है। कई बार आपके पेट में कब्ज की समस्या लंबे समय तक बनने के कारण दोस्तों गंदी गैस बन जाती है। कई बार जो है वायु शरीर में जहाँ भी रुकती है, फंसती है। कई बार आपने देखा होगा जिनको गैस बनती है आपके चेस्ट में दुखने लगता है, कमर में दुखने लगता है। कई बार तो ये गैस जो है आपके शरीर में कहीं पे भी अगर रुक जाती है ना तो बहुत ज़्यादा दर्द जो है कर देती है, यहाँ तक कि घुटने और ज्वाइंट में भी। तो इसको भी वात दोष बोला जाता है दोस्तों। अब जान लेते हैं वात के कारण आपको किस तरह के रोगों के लक्षण दिखाई देते हैं, क्या-क्या रोग हो जाते हैं। सबसे पहले तो आपका जो पेट है ना वो पूरा आपको फूला हुआ नजर आने लगता है दोस्तों, अफारा जैसी कंडीशन हो जाती है, दुखने भी लग जाती है और पेट फूल जाता है।
कई बार आपको साइटिका के लक्षण दिखाई देते हैं, आपके जो पैर में दर्द होता है ना, आपको लगता है साइटिका हो गया है। कई बार आपके जो शरीर के अंग होते हैं सुन्न पड़ने लग जाते हैं। आपने देखा होगा रात में सोते हैं तो अचानक से हमारे हाथ पैर सुन्न हो जाते हैं, उंगलियां सुन्न हो जाती हैं, जोड़ों में दर्द रहने लग जाता है, आप जो है बिल्कुल आलसी हो जाते हैं। और कई बार आपने देखा होगा कि आंख फड़कने लगती है, शोल्डर फड़कने लगता है, कहीं का भी कोई भी अंग फड़कने लगता है तो हमें लगता है फड़क रहा है, नहीं बिल्कुल नहीं, ये वात के कारण होता है। आपके शरीर में वात दोष जब हो जाता है ना तो ये उसके ही लक्षण होते हैं दोस्तों। कई बार इसके कारण आपके हाथों की, पैरों की नसें कमज़ोर सी हो जाती हैं और खींचने लगती हैं दोस्तों। नसें जो हैं बहुत ज़्यादा दुखने लगती है। आप कोई भी भारी चीज़ उठाते हैं, ज़्यादा काम कर लेते हैं तो हाथ पैर कप कपाने लग जाते हैं, जैसे जान ही नहीं है आपके हाथों पैरों में। ये इसमें वात के कारण किसी भी शरीर के हिस्से में अचानक से दुखने लग जाता है दोस्तों। और इससे जो है ना, जिनका वात दोष बढ़ जाता है, खाना सही से नहीं पचता है और पेट जो है ना, पेट में गैस बहुत ज़्यादा बनती है दोस्तों। यहाँ तक कि कई बार आपकी नसों के दर्द के कारण, जोड़ों में दर्द के कारण लोग जो हैं लकवा जैसी समस्या से भी ग्रस्त हो जाते हैं। तो ये वात दोष के कारण होते हैं। अब जान लेते हैं इससे छुटकारा कैसे पाएँ और हमें क्या-क्या चीज़ें खानी चाहिए। आपको अपने खाने में जो वात से पीड़ित हैं उनको अपने भोजन में रेशेदार भोजन लेना चाहिए, यानी कि बिना पकाया हुआ भोजन आप लें। इसमें फल, सब्जियां और हरी सब्जियों के पत्ते जो होते हैं इनको आप कच्चा खाने का प्रयास करें, थोड़ा-थोड़ा डेली अपनी डाइट में शामिल करें। और जो मुनक्का होता है ना दोस्तों, मुनक्का, अंजीर, बेर, अदरक, तुलसी, गाजर, सोयाबीन, सौंफ तथा छोटी इलायची, जो हरी इलायची होती है वो, उनका जो है उपयोग आपको अधिक करना चाहिए। जो भी वात से पीड़ित हैं उनको अपनी डाइट में ये ज़्यादा शामिल करना चाहिए। जैसे सौंफ और इलायची आप खाने के बाद में कच्ची ही चबाकर खा सकते हो दोस्तों। रोज़ाना आपको एक से दो लहसुन की जो कली होती है वो कच्ची ही चबाकर खानी चाहिए। और भोजन में आपको जो है ना मक्खन का भी आपने प्रयोग करना चाहिए, थोड़ा बहुत मक्खन भी आपको खाना चाहिए, जिससे वात समस्या जल्दी ठीक होती है। वात रोग से पीड़ित जो होते हैं उनको सब्जी या फलों का रस ज़रूर लेना चाहिए और आप एक आध दिन सप्ताह में व्रत भी रख सकते हो। अब देख लेते हैं आगे पित्त दोष के बारे में। पित्त में आपको ये लक्षण दिखाई देंगे दोस्तों, जैसे आपकी पेट, छाती और शरीर आदि में जलन होना, खट्टी खट्टे डकारे आना, पित्ती उछलना, शरीर में एलर्जी हो जाना, रक्त अल्पता यानी कि खून की कमी, चर्म रोग, खुजली बहुत ज़्यादा आती है, फुंसी हो जाती है, फोड़िया हो जाती हैं, और जिगर के रोग जैसे तिल्ली वगैरह भी बढ़ जाती है आपके शरीर में, कमजोरी आना, गुर्दे तथा हृदय रोग, इस तरह की समस्या भी हो जाती है जिनके शरीर में पित्त का प्रकोप बढ़ जाता है दोस्तों। इससे बचने के लिए आपको इन चीज़ों का सेवन करना चाहिए। आपको जो है ना पित्त रोगी जो होते हैं ना, उनको प्रतिदिन फलों का रस पीना चाहिए। खाने में आपको अपने सैलेड ज़्यादा से ज़्यादा जो है लेना चाहिए दोस्तों, इससे जो है पित्त रोग जल्दी ठीक होते हैं। जितना आप खाने में पके हुए भोजन की बजाय जैसे खीरा है, गाजर है, ककड़ी है, आप सैलेड में ज़्यादा खाते हैं ना, प्याज है कच्चा खा सकते हो, तो इन चीज़ों से आपको इस रोग से जल्दी छुटकारा मिलेगा दोस्तों। इसमें आपको परहेज रखना है, जिनको पित्त शरीर में बढ़ा हुआ है, आपको खाने के बाद खट्टी खट्टी डकारें आती हैं उनको, जैसे मसालेदार चीज़ होती है, ज़्यादा खाने में मसाले का इस्तेमाल नहीं करना, हल्का फीका फीका ही खाना बनाकर आपको कम मसालों वाला खाना है। इसमें आपको जैसे मिठाइयाँ होती है, काफ़ी समय से बनी हुई रखी रहती है, नमकीन वगैरह होती है, उनसे खासकर आपको परहेज रखने चाहिए दोस्तों। अब कफ के लक्षण जान लेते हैं और कारण जान लेते हैं। लक्षण में आपको बार बार जैसे बलगम निकलता है, सर्दी लगती है, सांस लेने में दिक्कत होती है, खांसी और दमा जैसी शिकायत हो जाती है, शरीर में मोटापा बढ़ जाता है, जुकाम तथा फेफड़ों से संबंधित भी कुछ बीमारियां हो जाती हैं। तो इसके लिए आपको सिंपल सा रोज़ाना जो है ना, आप तुलसी की जो पत्ती होती है ना दोस्तों, उनको एक कप पानी में बॉईल करके आप डेली ले सकते हो। तो ये था हमारा आज का नुस्खा। अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर ले। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।